अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited. आपका सफ़र प्लॉट से मकान तक। इस वीडियो में आपको मैं capital smart city overseas prime block G के हवाले से एक्सप्लेन करूंगा कि जी ब्लॉक में इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है, जी ब्लॉक की लोकेशन क्या है और जी ब्लॉक की जो अंदर डायमेंशन ऑफ प्लॉट जो सोसाइटी ऑफर कर रही है वो कौन से हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जी लोकेशन की। तो जी ब्लॉक की जो लोकेशन है वो capital smart city overseas prime block में सबसे प्राइम लोकेशन एक लिहाज से है कि ये एंट्रेंस गेट के साथ आता है, और दूसरी इसमें ये भी इंपॉर्टेंट बात है कि ये तकरीबन सारा डेवलप हो चुका है। बट क्योंकि पहला पॉइंट लोकेशन है तो मैं लोकेशन का एक्सप्लेन करता हूँ पहले। लोकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप चक्री रोड से एक्सेस ले रहे हैं और एंट्रेंस गेट नंबर वन से एंटर होते हैं capital smart city में, तो ओवरसीज़ प्राइम में जो सबसे पहले राइट साइड पर आपका ब्लॉक आएगा वो ब्लॉक है ब्लॉक जी। अब इस ब्लॉक की जो लोकेशन के लिहाज से दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि इसकी एक्सेस गेट नंबर टू से लास्ट वाला ब्लॉक है, यानी अगर आप गेट नंबर टू से आ रहे हैं जहाँ से अभी आप ओवरसीज़ ईस्ट में एक्सेस लेते हैं उस गेट से लास्ट ब्लॉक है, लेकिन मेन बुलेवर्ड के साथ सबसे ज़्यादा जो प्राइम लोकेशन पर राइट साइड पे ब्लॉक बनता है वो ब्लॉक जी है। जी ब्लॉक के अंदर जो लोकेशन के लिहाज से, जैसे मैं हर ब्लॉक की प्रोज एक्सप्लेन करता हूँ कि बहुत ज़्यादा एलिवेटेड है and so far and so on. G block में कौन है कि जी ब्लॉक की लोकेशन जो है डिप्रेशन की लोकेशन है। कुछ पार्ट्स हैं इसके जो लेवल लैंड के हैं, बट बहुत सारे पार्ट्स ऐसे हैं जी ब्लॉक के जो डिप्रेशन की लैंड के हैं, जिन पे फिलिंग होकर प्रॉपर कॉम्पैक्शन के बाद अब मेम्बरान को हैंड ओवर किए जाएंगे। अब जहाँ तक बात है कि जी कुछ मेम्बरान सवाल करते हैं जी फिलिंग वाले प्लॉट्स होंगे तो नुकसान होगा। ये एच आर एल का प्रोजेक्ट है, हबीर फिक लिमिटेड का। तो यहाँ पे जो फिलिंग होती है जिन प्लॉट्स में कॉम्पैक्शन भी होती है तो उन प्लॉट्स को उसकी सारी टेस्टिंग के बाद, सारी सॉइल टेस्टिंग के बाद मेम्बरान को हैंड ओवर किया जाता है। जिस तरह लेयर वाइज फिलिंग फिलिंग होती है उस तरह मुकम्मल फिलिंग करने के बाद फिर इसकी हैंड हैंडिंग ओवर या पोजेशन दिया जाता है, क्योंकि सॉइल टेस्ट के बाद आप बगैर आप प्लॉट पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट नहीं कर सकते as per the R D S by law. अब किसी भी जो ऑथराइज रेगुलेटरी अथॉरिटी होती है वो टिल the time आपका मैप अप्रूव नहीं करती जब तक आपके मैप के साथ आपकी सॉइल टेस्ट नहीं होता। तो सॉइल टेस्ट ज़ाहिर सी बात है कंपल्शन है यहाँ पे। तो जी ब्लॉक में एक ये कौन है कि यहाँ पे कुछ प्लॉट्स, कुछ एरिया ऐसा है, not the whole G block, almost twenty twenty five percent area ऐसा है जिसमें डिप्रेशन है और वहाँ पे फिलिंग हुई है और उन फिलिंग के बाद कॉम्पैक्शन के बाद उसको भी मुकम्मल कर लिया गया है। ये इसका कौन है लोकेशन वाइज। अब बात करते हैं इसकी लोकेशन पॉइंट ऑफ व्यू को मैं ज़्यादा एक्सप्लेन करता हूँ आपको गूगल अर्थ लोकेशन पे मैप से, ताकि आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि जी ब्लॉक की जो लोकेशन है ओवरऑल वो कहाँ लोकेट करती है। इस वक्त अपने स्क्रीन पे capital smart city overseas prime block का मैप देख सकते हैं। Overseas Prime Block में जी ब्लॉक है, जिस जो वीडियो जहाँ से जिस पॉइंट स्टार्ट हुई है वो ये पॉइंट बनता था जहाँ से मेन बुलेवर्ड से मैंने स्टार्ट की थी। और इससे आगे अब मैं एक्सप्लेन करता हूँ आपको कि इसमें किस डायमेंशन के प्लॉट हैं और इसकी एक्सेस के हवाले से या लोकेशन के लिहाज से जो इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं जिनको मद्देनज़र रखना चाहिए हर इंडिविजुअल को, अगर वो रेजिडेंशियल प्लॉट ले रहे हैं तो उसके हवाले से बताऊँगा। नंबर वन, इसके जो एंट्रेंस पॉइंट ये है एक्सेस रोड वन, इस एक्सेस रोड के बिल्कुल साथ की जी ब्लॉक की लोकेशन वाक़ है। ये एक्सेस रोड है जिस पे मुकम्मल कारपेटिंग का काम हो चुका है और ये मुकम्मल तौर पर तैयार है। इसकी मैं सेपरेटली मेन बुलेवर्ड की वीडियो बना दूंगा।
अब जी ब्लॉक एच ब्लॉक के बाद अभी एफ ब्लॉक की मैंने रिसेंटली वीडियो बनाई थी और इसके बाद मैं एच ब्लॉक की बनाऊंगा और सीरीज़ वाइज जितने एल एम जितने ब्लॉक बनते हैं ओवरसीज़ प्राइम की तमाम की वीडियोस बना दूंगा। तो एक्सेस रोड वन के साथ इस एक्सेस रोड की आगे इंपॉर्टेंट बात यह कि यही एक्सेस रोड आगे लीड करता है जिसके साथ जी ब्लॉक वाक़ है, यानी कि ये एक्सेस रोड है, ये आगे लीड करता है टुवर्ड्स this side और यहाँ से आगे जाके ये जो एक ब्रिज बन रहा है Executive Block का उसके साथ कनेक्ट होता है। और इसके साथ इंपॉर्टेंट बात ये है कि इस ब्रिज की कनेक्टिविटी के साथ ये ब्रिज अभी कंप्लीट हो चुका है, तो जब ये मुकम्मल तौर पर कनेक्ट होगा तो Overseas Prime Block को भी डायरेक्ट एक्सेस मिल जाएगी executive block plus overseas central block की तरफ। अब बात करते हैं जी ओवर जी Overseas Prime Block G के हवाले से कि जी ब्लॉक में किस डायमेंशन के प्लॉट हैं। जी जी ब्लॉक में दो तरह के प्लॉट हैं। इनफैक्ट बात करें तो जी ब्लॉक में तीसरी तरह के प्लॉट हैं, लेकिन वो जी ब्लॉक से थोड़ा सा आउट है। जी ब्लॉक और ई ब्लॉक के शेयर्ड प्लॉट हैं, वो ये कमर्शियल चार मरला के प्लॉट हैं। ओवरऑल जी ब्लॉक में जो प्लॉट की सबसे पहली बात आती है वो आती है कि दस मरला के प्लॉट जिसकी डायमेंशन बनती हैं पैंतीस बाय पैंसठ और इनकी जो कुछ कॉर्नर प्लॉट हैं वो बारह मरला के होंगे, बाकी पैंतीस बाय पैंसठ के कॉमन प्लॉट हैं। अगर हम मरलों में बात करें तो दस मरला और अगर गज़ों में बात करें तो टू हंड्रेड फिफ्टी स्क्वायर यार्ड का प्लॉट बनता है जी ब्लॉक में। अब दूसरे जो इंपॉर्टेंट प्लॉट है यहाँ पे वो बनते हैं एक कनाल के पचास बाय नब्बे के प्लॉट और पचास बाय नब्बे के प्लॉट जो हैं वो यहाँ पे पाँच सौ गज़ के प्लॉट। इसके अलावा अगर स्क्वायर यार्ड्स में बात करें तो पाँच सौ और मरलों में बात करें तो ट्वेंटी मरला। मेन बुलेवर्ड के साथ जो फ्रंट आपकी पूरी रो है, ये ये एच ब्लॉक की भी, एच ब्लॉक खैर पूरा ब्लॉक ही कनाल का है, लेकिन जी ब्लॉक के साथ मेन बुलेवर्ड के एंट्रेंस के साथ राइट साइड पे जो आपकी पूरी रो है, जो मैं आपको गूगल अर्थ से दिखा भी देता हूँ, इस फर्स्ट रो के साथ, इस पहली स्ट्रीट के साथ जो पीछे वाली स्ट्रीट है उसकी एक साइड दस मरला है जिसकी बैक साइड पे पार्क है और बाकी सामने वाली साइड जो है वो एक कनाल के प्लॉट्स हैं। ये सारे के सारे एक ही डायमेंशन के ओवरसीज़ प्राइम में एक कनाल के प्लॉट्स हैं। अब ये ऑन ग्राउंड अगर स्टेटस देखें, ये सैटेलाइट इमेजेस, पहले मैं इसकी चारों साइड्स एक्सप्लेन कर दूं कि चार साइड पे क्या बनता है ब्लॉक जी के। तो ब्लॉक जी के जो चार साइड्स हैं उनमें नॉर्थ साइड पे बनता है इसके ब्लॉक ई, इसकी ईस्ट साइड पे कमर्शियल है, तो इसमें कुछ प्लॉट कमर्शियल फेसिंग नहीं है सिवाय इन चंद प्लॉट्स के जो ये वाले दस मरला के प्लॉट्स हैं जो कुछ सोसाइटी के पास हैं। और ये जो आपको ब्राउन बॉक्सेस नज़र आ रहे हैं ये सोसाइटी ने लोकेशन में वेल नहीं की है, ना इस पर लोकेशन चूजिंग का ऑप्शन था, ये अपने पास सोसाइटी के जिसमें फ्यूचर में विलास बना के बेचे जाएंगे। और कुछ प्लॉट जो हैं यहाँ पे ये ब्लू कलर में आपको नज़र आ रहा है मेन रोड के साथ, ये चक्री रोड है, ये सारे प्लॉट सोसाइटी वाइड करेगी और ये कमर्शियल प्लॉट के तौर पे सेल किए जाएंगे। अब ये जो आपको लाइट ब्लू नज़र आ रहे हैं प्लॉट, ये रेजिडेंशियल प्लॉट टेन मरला के हैं और येलो वाले जो हैं डार्क येलो, ये एक कनाल के प्लॉट्स हैं। चार साइड्स की अगर बात करें तो नॉर्थ साइड पे इसके प्लॉट बनते हैं, इसका ई ब्लॉक है, ईस्ट साइड पे कमर्शियल है, इसके वेस्ट साइड पे ब्लॉक एच है और साउथ साइड पे भी इसके मेन बुलेवर्ड है, मेन बुलेवर्ड के ऑपोजिट साइड पे दोबारा कमर्शियल प्लॉट्स हैं। तो ये ओवरसीज़ प्राइम का ओवरऑल जो है ब्लॉक जी बनता है। इसमें एक अच्छी बात है कि इसमें कमर्शियल के दौरान भी यहाँ पे एक सेंटर में भी क्लीनियर पार्क गुजर रहा है और एक अच्छी बात है, लेकिन फ्यूचर में जब ज़ाहिर सी बात है मुकम्मल ब्लॉक तैयार होगा तो तब इसकी एक ओवरऑल इस पर बात कर सकते हैं। फॉर the time being अभी आज की डेट में जो ओवरऑल डेवलपमेंट है उसके हवाले से आपको मैं गूगल अर्थ की अभी मदद से एक्सप्लेन करता हूँ। ये ब्लॉक जी है जी पूरा ओवरऑल इस वक्त सबसे ज़्यादा मोस्ट डेवलप्ड ब्लॉक है। अभी आप टाइमलाइन पर देख सकते हैं कि इसकी सैटेलाइट इमेजेस में जुलाई 2021 में क्या सूरत हाल है, इसको थोड़ा रिवर्स करते हैं। मई 2021 में क्या सूरत हाल थी सैटेलाइट इमेजेस पे, अगर हम उससे पहले देख लें जी, इसमें जनवरी 2021 में क्या सूरत हाल थी आपके सामने है कि सारा ब्लॉक तकरीबन नॉन डेवलप था। एक दफ़ा सारा इसको पहले ब्लॉक को मलियामेट किया गया था ज़ीरो से और उसके बाद दोबारा से इसकी डेवलपमेंट स्टार्ट की गई थी। उससे पहले ये कुछ ओल्ड स्ट्रीट हैं या जो पुरानी सोसाइटी थी उसकी स्ट्रीट्स हैं, लेकिन सोसाइटी ने पहले पूरी सोसाइटी को ख़त्म किया, ये देख लें, और फिर दोबारा से इसकी कंस्ट्रक्शन का काम का आगाज़ किया, डेवलपमेंट का काम का आगाज़ किया। और इससे बैकग्राउंड में जितना मैं जाता रहूँगा इस जी ब्लॉक में तमाम के तमाम प्लॉट्स जो हैं वो इसी तरह से आते हैं। इसमें ज़ाहिर सी बात है कि जितना आप इसको टाइमलाइन को पीछे कर लेंगे उसी तरह से आपको ये एरिया इसी तरह मिलेगा। अदर दैन के 2018 में यहाँ पे कुछ थोड़े से प्लॉट थे, बट बाकी जितनी अभी आज की डेट में देखें, अगर आप इसको टाइमलाइन को पीछे कर लेते हैं, जून ऑनवर्ड्स 2019 ऑनवर्ड्स, नवंबर 2019 या तो फिर अप्रैल 2020, then May 2021, 2020 sorry, and July 2020, then January 2021, उसमें कुछ सूरत हाल यूँ थी इसकी, onwards May 2021 and now July 2021। आज की डेट में अगर देखें तो इसका सूरत हाल कुछ हुआ है। जो मैंने बात की थी कुछ प्लॉट डिप्रेशन वाले हैं, वो कुछ इस साइड प्लॉट आते हैं जो डिप्रेशन वाली साइड है, बाकी जो साइड है वो तकरीबन सारी लेवल है। लेकिन यहाँ से एलिवेशन अगर लेट से एफ एफ ब्लॉक की साइड से देखें तो ये वाली साइड जो है थोड़ी सी डिप्रेशन वाली साइड आती है जहाँ पे कुछ फिलिंग वाला काम हुआ है। बाकी ओवरऑल जो पूरा Overseas Prime Block G है वो बहुत अच्छी लोकेशन पे वाक़ है। ये सबसे बड़ा प्रो प्रो है इसका कि एंट्रेंस गेट के बिल्कुल साथ वाक़ है और इसकी लोकेशन बहुत अच्छी है। ये सोसाइटी की तरफ से यहाँ पर ड्रेनेज लाइन बिछाई जा चुकी है, इस पर डेवलपमेंट काम तकरीबन अपने फाइनल फेज़ में है। इस ड्रेनेज लाइन का मकसद ये होगा कि कोई भी बरसाती नाला है किस्म का, जब भी यहाँ पे कोई ऐसा मसला होगा तो यहाँ पे एक छोटा सा डैम है जिसकी तरफ ये पानी जो है रेजरवायर्स को बनाया जाएगा और यहाँ पे पानी जो है वो कलेक्ट किया जाएगा। ये सोसाइटी की तरफ से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अभी इसकी ड्रेनेज लाइन ऑलरेडी बिछाई जा चुकी है Overseas Prime Block एफ में। अभी मैं एक्चुअल साइट फुटेज की मदद से मजीद डिटेल एक्सप्लेन करता हूँ। Again back to real time footage, और इस वक्त अपनी स्क्रीन पे जो जी ब्लॉक के एक्चुअल ऑन ग्राउंड आज की डेट की फुटेज और ये जो स्ट्रीट्स आप देख रहे हैं ऑन ग्राउंड पे, ये स्ट्रीट जो हैं ये बेसिकली ब्लॉक जी के शुरू में एक नाल की कटिंग्स हैं स्ट्रीट नंबर फाइव पे, और जो फ्रंट मेन बुलेवर्ड के साथ कुछ कटिंग्स हैं उनकी देखें, और उसके पीछे बैक साइड पे जहाँ पे कुछ आपको एसफाल्ट का काम होता हुआ स्ट्रीट पे नज़र आ रहा है, ये दस मरला की कटिंग्स हैं और इसके साथ पीछे बैक साइड पार्क आ जाएगा। अब इस ब्लॉक जी में जो डेवलपमेंट की सूरत हाल है मैं शुरू में बता चुका हूँ लोकेशन का। सेकंड इसके डेवलपमेंट डेवलपमेंट में जो डेवलपमेंट की सूरत हाल है तकरीबन ब्लॉक जी का 80-85 परसेंट एरिया ऐसा है जो डिलीवर हो चुका है और इसमें एज सच कोई दूसरी डेवलपमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि स्ट्रीट्स बन चुकी हैं, स्ट्रीट के ऊपर प्रॉपरली स्ट्रीट लाइट्स लगना शुरू हो गई हैं, सीवरेज काम तकरीबन अपने फाइनल फेज़ में है, जो बाकी कटिंग वाला काम होता है वो मुकम्मल हो चुका है और बाकी जो अर्थवर्क होता है वो सारा मुकम्मल हो चुका है। सेकंड फेज़ में आता है जो स्ट्रीट्स का अपना इंटरनल स्ट्रीट का बनना, और नंबर थ्री पे आता है इसके साथ जो सीवरेज लाइन का बिछना और बाकी जो स्ट्रीट लाइट्स का लगना, यानी इलेक्ट्रिक सप्लाई उसका सप्लाई होना, यानी जो बिजली की तरफ से मुकम्मल तरसील होती है हर एक ब्लॉक के, हर एक स्ट्रीट, हर एक घर को, उसकी तरसील पे काम शुरू हो गया है। जब मैं जिक्र कर रहा था पहले मैप पे आपको दिखा रहा था जो ड्रेनेज लाइन है, जो ब्लॉक जी में बरसाती नाला है, इन केस लेट से ब्लॉक जी, क्योंकि बाकी ब्लॉक की निस्बत नीचे वाली साइड पे है और ज़ाहिर सी बात है जब बरसात बारिश होगी तो घरों में पानी दाखिल ना हो, उसलिए ब्लॉक जी के साइड पे एक सेपरेट बरसाती नाला बनाया गया है जो एक डैम से कनेक्टेड है और उस डैम में एक रिजर्वायर बनाया गया है ताकि वहाँ पर पानी को अपने तौर पर सोसाइटी की तरफ से सेव किया जा सके। अब आते हैं जी लास्ट पॉइंट पे जी, इस ब्लॉक में डायमेंशन किस डायमेंशन के प्लॉट हैं और लोकेशन वाइज देखा जाए तो उनकी क्या फिजिबिलिटी है और कितनी अच्छी इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से प्लॉट बनते हैं। अब यहाँ पे ना ब्लॉक जी के प्लॉट जो हैं दो साइड पे डिवाइड हो जाते हैं, यानी कि दस मरला के लिहाज से अब तीन डायमेंशन के दस मरला के जो है इस डायमेंशन के प्लॉट ये तीन ब्लॉक में वाक़ हैं, G block, J block, K block. तो जो जी ब्लॉक है ये एक वाहिद ब्लॉक है जो पोजेशनेबल है, लेकिन इसका कौन ये है कि इसके कुछ प्लॉट जो हैं वो डिप्रेशन में भी आते हैं और बाकियों की निस्बत जो है वो प्राइम लोकेशन तो है, यानी एंट्रेंस गेट के साथ तो बिल्कुल आते हैं, जल्दी भी डेवलप हो गए हैं, बट ये कि इनकी इतनी अच्छी एलिवेशन नहीं है जिसकी वजह से हमने तमाम सेल्स पार्टनर और सोसाइटी ने जिस मोटो के तहत इस ब्लॉक को सेल किया था वो था कि एलिवेशन, जैसे ब्लॉक एफ है, ब्लॉक ई है, ब्लॉक डी है, ब्लॉक सी है, एलिवेशन एलिवेशन इस ब्लॉक की अच्छी नहीं है। दूसरी साइड जो ब्लॉक जी की दस मरला की कटिंग के दूसरे दो ब्लॉक हैं, ब्लॉक जी और ब्लॉक के, वो दोनों ब्लॉक नॉन डेवलप हैं। तो दस मरला वाले के तमाम जितने मेम्बरान हैं उनके लिए वही ऑप्शन है कि मरता क्या ना करता, वो मजबूरी के तहत भी उनको लेना पड़े तो दस मरला में प्लॉट लेंगे तो जी ब्लॉक की तरफ ही जाएंगे, क्योंकि बाकी जो दो ब्लॉक हैं जिनके मेम्बरान की मुझे अक्सर कॉल आती भी रहती हैं और ब्लॉक जे और ब्लॉक जे के उनका पूछते भी रहते हैं, एल ब्लॉक का इन इन ब्लॉक्स का पूछते रहते हैं कि इन ब्लॉक को डेवलप किया गया कि नहीं किया गया, तो उन पर भी डेवलपमेंट की जो अगर रेशो कह लें दैट इज़ ज़ीरो, मतलब कोई वहाँ पर डेवलपमेंट नहीं हुई। तो इस वक्त डेवलपमेंट नहीं है, एक साइड पर डेवलपमेंट है बट उसकी लोकेशन भी बहुत अच्छी है, लेकिन वो है एक ब्लॉक थोड़ा सा डिप्रेशन का ब्लॉक है। दूसरी साइड पे डेवलपमेंट नहीं है लेकिन उनकी ग्राउंड लेवल जो लैंड है वो अच्छी है, थोड़ी सी एलिवेटेड लैंड भी है, बट वो नॉन डेवलप्ड है। तो वही बात आ जाती है कि मरता क्या ना करता, तो आपको अगर लेट से जल्दी पोजीशन लेना है, जल्दी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करनी है, तो you have to choose block G anyway, because G block के अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है अवेलेबल। मैं बात कर रहा हूँ स्पेसिफिकली उन मेम्बरान की जिन्होंने दस मरला के प्लॉट लिए हैं, पैंतीस बाय पैंसठ, दस मरला और दो सौ पचास स्क्वायर यार्ड के प्लॉट उन मेम्बरान की। बाकी जो मेम्बरान है सात मरला वाले, उनके लिए ऑलरेडी ई ब्लॉक मैं रिकमेंड कर चुका हूँ कि बहुत अच्छा ब्लॉक है, बहुत अच्छी एलिवेशन है, वहाँ चूज़ करें। कनाल के प्लॉट हैं तो कनाल के आप एच में लें या एफ में लें, दोनों जगह बहुत अच्छी एलिवेशन है। दस मरला की जहाँ तक कटिंग है ये मैंने बता दिया। और सी ब्लॉक के मेम्बरान को मैं अर्ज करूँगा, उनको मैं कहूँगा कि लाजमी अगर सिलेक्शन की आपके पास ऑप्शन आए तो चूज़ ब्लॉक सी, ना कि आपको ब्लॉक बी चूज़ करें, क्योंकि ब्लॉक बी जो है वो भी डिप्रेशन में आता है। क्योंकि एंट्रेंस गेट से अगर आप खड़े होकर देखते हैं, जो पुराने वक्तों में साइट विजिट कर चुके हैं उनको डेफिनेटली आइडिया होगा कि वहाँ पर जब आप एंट्रेंस गेट टू से एंटर होते थे तो लेफ्ट साइड पे खाई थी, जिसको आज ब्लॉक जी ब्लॉक बी बना के डेवलप किया गया है। Same goes for block B, block B खाई तो नहीं थी बट ये एक लेवल ब्लॉक था, लेकिन कुछ पार्ट इसका डिप्रेशन वाली साइड पे आता है। तो अगर आपका प्लॉट यहाँ पे निकले भी तो ट्राई करें कि अच्छी लोकेशन पे आप जो शुरू के मेन रोड के साथ हैं वहाँ चूज़ करें। So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या Lahore smart city में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।